तो कैसे हो आप लोग? Maurya Education में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं फिर से Practice Set 7.1 को कंप्लीट करेंगे, जो कि नाइन्थ स्टैंडर्ड का मोस्ट इम्पॉर्टेंट चैप्टर है। Chapter number 7 coordinate geometry के बारे में पढ़ेंगे। जो इसका बेसिक इंट्रोडक्टरी पार्ट था इसको हमने कंप्लीट कर दिया है। जो इसमें एग्जाम्पल दिया था उसको भी हमने अच्छे से समझा दिया है। अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो हमारे, अ, प्ले, प्ले लिस्ट में जाकर वहाँ पर आप इसको देख सकते हैं। ठीक है, अब आगे हम आज पढ़ेंगे प्रैक्टिस सेट नंबर 7.1। देखते हैं इसमें क्या दिया है। अगर आपके पास बुक है तो आप बुक और पेन लेकर बैठ जाइए। पेन पेपर रहेगा तो आपको समझने में काफ़ी आसानी मिलेगी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर हमको 1 दिया है, स्टेट इन विच क्वाड्रेंट। ठीक है, हमको स्टेट करना है कि ये कौन से क्वाड्रेंट में पड़ने वाला है और on which axis do the following point. Question number 1 में आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ पर क्या किया है, एक y axis ड्रॉ किया है और यहाँ पर एक x axis ड्रॉ किया है। ये हमारा ओ पॉइंट हो गया, ठीक है, जो कि 0 से शुरू होता है। ठीक है, origin पॉइंट है। इस साइड में हमारा क्या रहता है, प्लस प्लस रहता है। मैं साइन बना देता हूँ। हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट क्या रहता है, प्लस प्लस का रहता है। और यहाँ पर हम देखेंगे सेकेंड तो माइनस और प्लस का रहता है। क्यों? क्योंकि माइनस हमारा लेफ्ट साइड में रहता है x axis, और पॉजिटिव कौन सा रहता है, y axis, और ऊपर साइड में रहता है। अगर हम थर्ड को देखें तो थर्ड में क्या रहता है, माइनस माइनस दोनों रहता है। क्यों? क्योंकि x axis लेफ्ट साइड में माइनस रहता है और y axis नीचे साइड में माइनस रहता है। फोर्थ में देखें तो फोर्थ में x क्या रहता है, हमारा पॉजिटिव रहता है, प्लस रहता है, और y नीचे साइड में माइनस रहता है। तो ये हमारे चार क्वाड्रेंट हैं और इसमें हमको बताना है कि ये जो क्वेश्चन दिया है ये कौन से क्वाड्रेंट में पड़ेगा। अब जैसे आप बुक में देख रहे होंगे तो इसमें दिया है फर्स्ट ए, ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन में हमको ए दिया है और पूछ रहा है कौन से क्वाड्रेंट में पड़ेगा और इसका coordinate पॉइंट हमको दिया है, coordinate, ठीक है, coordinate पॉइंट हमारा ए होगा और कोऑर्डिनेशन इसका दिया हुआ है माइनस थ्री एंड टू। अब देखिए माइनस थ्री क्या है, x axis पे पड़ने वाला है, तो x axis किधर जाएगा, माइनस साइड में जाएगा। 1 माइनस टू माइनस थ्री माइनस फोर हमने इधर ले लिया और इस साइड 1 2 3 4 पॉजिटिव का ले लिया। ऐसे ही y पर यहाँ 1 2 3 4 5 पॉजिटिव का ले लिए और नीचे साइड हम ले लेंगे किसको, माइनस का ले लेंगे। ठीक है, माइनस का ले लेंगे, माइनस वन माइनस टू माइनस थ्री and minus four minus five ऐसा, ठीक है। अब इस पर हमको वैल्यू बताना है। देखिए बहुत इजी है आपको डिफाइन करना, इसमें ज़्यादा कुछ करना नहीं है। x हमारा क्या है, माइनस को डिनोट कर रहा है, ठीक है, माइनस है और माइनस थ्री दिया है तो माइनस के तरफ चलेंगे। माइनस थ्री देखिए हमारा यहाँ पर पड़ रहा है, ठीक है, और हमने माइनस के पॉइंट पे यहाँ पर देखिए हमने पॉइंट बना दिया, तो ये किसके पैरेलल होगा, ये हमारा y के पैरेलल जाएगा, ठीक है, ये हमारा y के पैरेलल जाएगा और y पे हमको बता रहा है कितना लेना है, टू, तो टू हमारा x के पैरेलल हो जाएगा, ठीक है। आप देखते हैं ये जो हमारा पॉइंट जहाँ पर दोनों इंटरसेक्ट कर रहा है यही पॉइंट हमारा a बनेगा, ठीक है, a, और यही हमारा क्या हो जाएगा, माइनस थ्री एंड टू, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा, ये पड़ेगा आपका सेकेंड क्वाड्रेंट में, ये पड़ेगा सेकेंड क्वाड्रेंट में, यहाँ हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट और ये हमारा थर्ड क्वाड्रेंट है और यहाँ पर हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट है, ठीक है। अब बी को देखते हैं, बी में दिया है माइनस फाइव माइनस टू, दोनों हमारा माइनस में है तो दोनों माइनस किस साइड में दिख रहा है, हमारा थर्ड क्वाड्रेंट में दिख रहा है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, माइनस फाइव ले लेंगे बी के लिए जो कि x axis पे पड़ेगा और माइनस टू आ जाएगा किस पे, y पर, तो ये हमारा लाइन यहाँ पर आएगा और ये ऐसा जाएगा, तो हमारा ये बी पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। आप समझ रहे हैं इसको अच्छे से, आप देखिए समझने में ज़रा भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगा। के के लिए दिया है 3.5 1.5, दोनों पॉजिटिव में है तो हमारा क्वाड्रेंट जो बताने का हमने मेथड भी बता दिया, 3.5 3.5 आएगा, 3 और 4 के बीच में आएगा तो ये लाइन यहाँ से जाएगी, और दूसरा 1.5 आएगा 1 एंड 2 के बीच में y axis पे, ठीक है। तो ऐसे इसको हमको बनाना है। डी पे देखिए 2 एंड 10 है, 2 एंड 10, 2 हमारा पॉजिटिव में जाएगा और 10 भी पॉजिटिव में जाएगा तो हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट में पड़ेगा, ठीक है। ई पर देखते हैं 37 35, दोनों पॉजिटिव है तो दोनों हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट में आएगा। 15 एंड माइनस एटीन, देखिए 15 क्या है पॉजिटिव में, तो x axis पे हमको पॉजिटिव चलना है, ठीक है। पॉजिटिव कहाँ तक जाओगे आप, 15 तक जाओगे, और y axis पे क्या करोगे, माइनस एटीन तक जाना है, तो ये प्लस और माइनस हमारा कौन सा है, यहाँ पे फोर्थ क्वाड्रेंट है, तो ये हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट में पड़ेगा। आगे आप देख सकते हैं जी, जी दिया है थ्री एंड सेवन, तो एक्स थ्री पॉजिटिव जाएगा और माइनस सेवन किस में जाएगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट में आ रहा है। एच जीरो माइनस फाइव, एक्स हमारा जीरो है, ठीक है, एक्स हमारा जीरो हो गया, और y पर हमको कितना चलना है, y पे चलना है माइनस फाइव नीचे साइड, तो ये हमारा ऑन y axis पड़ेगा, इसको हम क्या बोलेंगे, ऑन y axis.
एम को देखते हैं, एम हमारा 12 दिया है, मतलब x 12 है, पॉजिटिव साइड में जाएगा, ठीक है, पॉजिटिव जाएगा और y हमारा 0 है, ठीक है, y के तरफ जाएगा तो ये हमारा ऑन x axis पड़ेगा। समझ गए आप। N के लिए दिया है 0 एंड 9, x हमारा 0 हो गया और y हमारा पॉजिटिव साइड में जाएगा तो y axis पर आएगा ये, ठीक है, आप इसको समझ गए। यहाँ पर आप देखिए, आप बस केवल फिगर को देखते जाइए और क्वाड्रेंट को देखते जाइए, plus minus, minus minus, plus plus, plus minus, आप चारों को डिफाइन कर लीजिए, आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी। P पर दिया है 0 2 5, ठीक है, तो P x हमारा क्या हो गया, 0 हो गया और y 2.5 है, 2.5 हमारा पॉजिटिव में दिख रहा है तो भी हमारा ये कौन से जाएगा, y axis पे जाएगा। Q को तो देख लेते हैं, यहाँ पर माइनस थ्री और minus seven, sorry minus seven और माइनस थ्री है, तो माइनस माइनस हमारा थर्ड क्वाड्रेंट दिख रहा है तो यहाँ हमारा थर्ड क्वाड्रेंट में पड़ जाएगा। तो बस ऐसे डिफाइन करना था और इसको ऐसे सॉल्व करना था और नीचे हमको आंसर लिखते जाना है कि कौन से किस क्वाड्रेंट में पड़ रहा है या कोई axis पे पड़ रहा है तो axis के बारे में बता देंगे। तो इस तरह से हमारा क्वेश्चन नंबर 1 सॉल्व हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 2 पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 पर चलते हैं। अब देखिए यहाँ पर क्या दिया है हमको, मैं क्वेश्चन पढ़ते जा रहा हूँ दोस्तों, आप इसको ध्यान से देखिए, बुक में देखते जाइए और आप डायग्राम बनाना है तो रफ डायग्राम बनाएंगे तो ज़्यादा बेटर है। जितनी बार आप रफ प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आपका काम आसान हो जाएगा। In which quadrant are the following point. अब पूछ रहा है कि ये जो हमको क्वाड्रेंट कौन से क्वाड्रेंट में पड़ेगा उसको हमको बताना है। जैसे हम देख रहे हैं फर्स्ट पूछ रहा है हमसे whose both coordinates are positive, अगर जिसके एक्स क्वाड्रेंट और वाई दोनों coordinate जो दिया है वो क्या है, पॉजिटिव में है, तो पॉजिटिव किस में पड़ेगा। अब देखिए यहाँ पर हमने चार पार्ट जो डिवाइड किया है उसमें पहला वाला पार्ट क्या है, फर्स्ट क्वाड्रेंट हमारा प्लस प्लस है, ठीक है, तो दोनों पॉजिटिव रहेगा तो हमारे फर्स्ट क्वाड्रेंट में पड़ेगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में पड़ेगा। तो यही आपको बताना है, बाकी इसमें कुछ करना नहीं है। Whose both coordinates are negative, और दोनों को निगेटिव है तो आप देखेंगे प्लस प्लस के अपोजिट साइड में थर्ड जो हमारा पड़ता है वो क्या है, माइनस माइनस है, जो कि हमारा थर्ड क्वाड्रेंट आता है, थर्ड क्वाड्रेंट आता है। तो हमको बस इतना सिंपल से बातें हैं जो कि समझना और बताना है। थर्ड में देखेंगे whose coordinate, whose x coordinate are positive, is positive, x हमारा पॉजिटिव है मतलब इस साइड जा रहा है, ठीक है। Y क्या है, y is negative, तो पॉजिटिव निगेटिव कौन सा है हमारा, फोर्थ coordinate है, इसको हम फोर्थ coordinate बता देंगे, ठीक है, ये हमारे फोर्थ क्वाड्रेंट में आएगा। तो बस ऐसे ही आपको बताना है, क्वाड्रेंट में आएगा, ठीक है।
और हम फोर्थ देख लेते हैं लास्ट, जो कि x को हमको निगेटिव बताया जा रहा है, तो x हमारा निगेटिव इस साइड में जाएगा और y पॉजिटिव है, तो ये किस में आ जाएगा बच्चों, y देखिए पॉजिटिव ऊपर साइड में जा रहा है, हमारा सेकेंड क्वाड्रेंट आ जाता है, यहाँ हमारा सेकेंड क्वाड्रेंट आ जाता है। तो इस तरह से इसको सॉल्व करना था। अब बताइए इससे इजी क्वेश्चन और इससे इजी मेथड आपके लिए क्या हो सकता है। सिंपल तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर थ्री के तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री के तरफ, थ्री में हमको क्या दिया है, draw the coordinate system on a plane and plot the following. एक हमको बोल रहा है कि plane पे ड्रॉ करना है और उसका हमको क्वाड्रेंट बताना है, ठीक है। Co-ordinate पॉइंट दिया हुआ है, Co-ordinate का नाम दिया है, ये हमारा x हो गया, x axis, ठीक है, x axis हो गया, और यहाँ पर हमारा क्या हो गया, y axis हो गया, ठीक है, कोई दिक्कत। यहाँ पर हमारा जीरो हो गया और ये पॉइंट O हो गया, ठीक है, जिसको axis यहाँ से हमारा दोनों तीनों चारों पांचों जो भी रहेगा उसका origin पॉइंट है, इसको हम क्या बोलते हैं, origin पॉइंट, और यहाँ का निगेटिव, ठीक। अब चाहिए तो यहाँ पर आप अपने को असाइन कर लीजिए, ये प्लस प्लस का है, इधर क्या है माइनस प्लस है, और यहाँ क्या है माइनस माइनस है, और इस साइड में क्या है हमारा x हमारा प्लस में है, y हमारा माइनस में है, ठीक है। जब इसको आपने बना लिया तो समझने के लिए आपको जरा भी दिक्कत नहीं आएगी। देखिए फर्स्ट के तरफ हम चलते हैं, L दिया है minus two and four, minus two देखिए इस साइड में आएगा, हमने पहले ही बताया कि लेफ्ट साइड में माइनस है, राइट साइड में प्लस है, तो माइनस टू यहाँ पर हम जैसे बना दीजिए, मान लीजिए one minus two minus three minus four, और यहाँ one two three four five ऐसे बना दिए, और ऊपर जाएगा तो one two three four five, ठीक, और नीचे आएगा तो minus one minus two minus three minus four and minus five. अब और इजी हो गया आपके लिए। तो माइनस टू यहाँ पर ये पॉइंट पर आ रहा है, ये किसके जाएगा, ये हमारा y के पैरेलल जाएगा, ठीक है, ये y के पैरेलल जाएगा, और फोर, फोर y पर ले लीजिए फोर, और इसको यहाँ से जोड़ दीजिए। ये पॉइंट हमारा जो L बना इसको हम क्या लिखेंगे, minus two and four, x की वैल्यू माइनस टू है और y फोर है, ठीक है। तो इस तरह से इसको करना है। M देखते हैं, m फाइव एंड सिक्स दोनों पॉजिटिव है, तो हमारा फाइव एक्स पे आएगा, इसके पैरेलल जाएगा, ठीक है, और सिक्स है, यहाँ पे सिक्स मान लेते हैं, तो सिक्स हमारा इस वे में जाएगा। तो यहाँ पर बनने वाला क्या रहेगा, m फाइव and six, five x के लिए और y के लिए सिक्स है। ठीक है, आगे हम देखते हैं minus three minus four, minus three minus four देखिए हमारा इसमें पड़ेगा, माइनस थ्री इधर से आएगा और माइनस फोर इधर से आएगा, तो ये वाला जो हमारा n पड़ेगा माइनस थ्री और माइनस फोर के लिए बना है। P, P पर दिया है two and minus three, two तो हमारा पॉजिटिव में जाएगा और माइनस तो हमारा इस साइड में बन जाएगा। ठीक है, आप इसको ऐसे बना सकते हैं, टू एंड माइनस थ्री है तो माइनस थ्री हमारा यहाँ पर पड़ रहा है, ये हमारा P के लिए हो गया टू एंड माइनस थ्री। आगे हम देखते हैं Q, Q पर दिया है सिक्स एंड माइनस फाइव। अब देखिए जो हमने यहाँ पर बनाया है तो यही पॉइंट कहाँ पर बनेगा, जो आगे बढ़ के सिक्स होगा और यहाँ पर माइनस फाइव जाएगा, यहाँ पर बन जाएगा। देखिए कितने इजी तरीके से आप इसको सॉल्व कर पा रहे हैं। एस को बता रहा है सेवन एंड जीरो, एक्स पे हमारा सेवन पॉजिटिव दिख रहा है और वाई जीरो, तो हम इसको क्या लिखेंगे, on x axis, on x axis और नीचे लिख देंगे सेवन एंड जीरो। ठीक, टी पर दिया है जीरो एंड माइनस फाइव, तो एक्स तो हमारा जीरो हो गया और वाई क्या है माइनस में, नीचे साइड आएगी कहाँ पर, यहाँ पे, इसको हम लिखेंगे on y axis, on y axis. तो इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर थ्री भी कंप्लीट हो गया, जो कि प्रैक्टिस सेट नंबर 7.1 में question number one, question number two and question number three दिया था, पूरी तरह से हमने कंप्लीट कर दिया है। अगर आपको इस वीडियो में कहीं पर कोई भी किसी भी क्वेश्चन में कुछ भी प्रॉब्लम लग रही है तो आप हमको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं, पूछ सकते हैं, हम आपको उसका तुरंत रिप्लाई देंगे, तुरंत सोल्यूशन देंगे। अगर आपको ये चैप्टर अच्छी तरह से समझ में आ गया है, हमारा वीडियो अच्छी तरह से समझ में आ गया है, तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन तुरंत तुरंत मिलता रहे। तो दोस्तों, आप अपनी तैयारी, अपनी स्टडी को जारी रखिए। हम ऐसे ही आपके लिए अच्छे से अच्छे कंटेंट्स के साथ वीडियो प्रोवाइड करते रहेंगे, जो कि आपके स्टडी में काफ़ी सपोर्ट करेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए बाय।